हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फ्रेंड जोन biology पे। मैं पुष्पेंद्र कुमार आज वायरस का लेक्चर नंबर टू लेकर आया हुआ हूँ, जिसमें हम आप पढ़ेंगे सब लोग शेप ऑफ वायरस। वायरस का जो होता है आकार कैसा होता है, और साथ साथ में ये भी स्टडी करेंगे कि वायरस की जो सिमेट्री होती है वो कैसी होती है। उसके बाद में हम वायरस के टाइप्स पढ़ेंगे, जो उनका जेनेटिक मटेरियल होता है उनका क्लासिफिकेशन, मतलब आरएनए वायरस होगा कि डीएनए वायरस कौन-कौन सा होता है। डीएनए में भी दो टाइप होते हैं, एक सिंगल स्ट्रैंड वायरस होता है और एक डबल स्ट्रैंड वायरस होता है। ठीक, आरएनए वायरस में भी ऐसे स्टडी करेंगे, एक हमारा होता है डीएन सिंगल स्ट्रैंड आरएनए और दूसरा होता है double strand DNA virus, RNA virus. तो पहले नंबर में बात करते हैं शेप ऑफ वायरस। वायरस का शेप कैसा होता है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं हेलिकल रॉड शेप्ड वायरस की। तो हेलिकल जो रॉड शेप्ड हमारा वायरस होता है वो होता है हमारा मम्स वायरस। और मम्स वायरस जो होता है वो हमारा गलसुआ रोग करता है। जो यहाँ पर की पायरेटेड ग्लैंड्स होती हैं वो हमारी क्या हो जाती हैं, स्वेलिंग करने लगती हैं, और जिससे क्या हो जाती है कि खाना खाने वगैरह में भी दिक्कत हो जाती है। और यह वायरस जो होता है मेनली मेल में ज़्यादा इफेक्टिव होता है, क्योंकि मम्स वायरस जो होता है, पैर आर्थोपैरामिक्सो वायरस जो होता है, इस वायरस का नाम होता है जो मम्स रोग करता है। और वो होता क्या है कि हमारे शरीर में मेल्स में क्या होता है कि ड्यूरिंग स्पर्मेटोजेनेसिस, जब स्पर्म बनने की प्रक्रिया होती है उसको क्या कर देता है, बाधित कर देता है। लेकिन यही चीज़ क्या हो जाता है, किसी अगर फीमेल्स को ये रोग हो जाता है, मम्स हो जाते हैं, तो उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि फीमेल्स में ऊजेनेसिस की प्रक्रिया चलती है, ना कि वहाँ पे स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया चलती है। तो मम्स वायरस जो होता है इसका जो शेप होता है वो कैसा होता है, हेलिकल रॉड शेप्ड होता है। दूसरा हमारा है न्यू कैस्टल वायरस जो होता है उसका भी जो शेप होता है वो कैसा होता है, हेलिकल रॉड शेप्ड वायरस होता है। नंबर नेक्स्ट आता है क्यूबॉइड शेप्ड। तो क्यूबॉइड मतलब घनाकार जो वायरस होता है वो शेप किस किस का होता है, तो सबसे पहला है हार्पिस वायरस। जो हार्पिस वायरस होता है उसका जो शेप होता है वो क्यूबॉइड शेप्ड होता है। दूसरा है टर्निप वायरस, और तीसरा है हमारा कौन सा, पैलियोमा वायरस। और पैलियोमा वायरस की खास बात बता दें, यह कैंसर कॉजिंग वायरस होता है, कैंसर कॉजिंग वायरस होता है। और नंबर नेक्स्ट आता है सबसे most important five into one seventy four, जो इस का वायरस का जो शेप होता है ये होता है क्यूबाइडल, और ये ही बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट में आता है कॉम्प्लेक्स, जिसका जो शेप होता है वो जटिल होता है, वो हमारा होता है इन्फ्लुएंजा वायरस। क्यों जटिल होता है? क्योंकि ये बहुत ही म्यूटेबल वायरस होता है, क्योंकि बहुत अधिक म्यूटेशन करता है, तो इसकी शेप पर्टिकुलर ना होकर इसकी कैसी हो गई है, कॉम्प्लेक्स शेप हो, हो, होती है। उसके बाद में आता है tadpole larva shape. Tadpole larva होता है मेढक का लार्वा होता है, और उस लार्वे के भांति क्या होता है, टेडपोल शेप्ड किसका होता है, बैक्टीरियोफेज वायरस का जो शेप होता है वो टेडपोल लार्वा के जैसा होता है। नंबर नेक्स्ट आता है ब्रिक शेप्ड। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है ब्रिक शेप्ड वायरस कौन सा होता है, तो ब्रिक शेप्ड मतलब ईंट के आकार का जो वायरस होता है वो होता है small pox virus. Small pox virus जो होता है उसका आकार ब्रिक शेप्ड होता है। नंबर नेक्स्ट आता है स्फेरिकल, और स्फेरिकल जो वायरस होता है वो हमारा होता है पोलियो वायरस का, पोलियो वायरस। उसके बाद में आता है रॉड शेप्ड, और रॉड शेप्ड में आता है हमारा कौन सा, टीएमवी वायरस है। टीएमवी वायरस जो होता है वो रॉड शेप्ड वायरस होता है। ये हुई बात शेप ऑफ वायरस की। इसके बाद में बात करते हैं हम सिमेट्री ऑफ वायरस। तो वीडियो पॉज करके आप लोग नोट कर लीजिएगा। तो दूसरे नंबर पे आता है सिमेट्री ऑफ वायरस। पहले नंबर में है हेलिकल सिमेट्री। हेलिकल सिमेट्री कौन-कौन से वायरस की होती है? तो जो हेलिकल सिमेट्री होती है वो टीएमवी और influenza virus, TMV, tobacco mosaic virus and influenza virus, ये वायरस जो होते हैं इन दोनों की जो सिमेट्री होती है वो हेलिकल शेप्ड होती है। दूसरे नंबर पे आता है cubical shaped symmetry, cubical symmetry, cubical symmetry, cubical symmetry किसकी होती है? Turnip mosaic virus. तो टर्निप मोज़ेक वायरस की जो सिमेट्री होती है वो होती है क्यूबिकल शेप्ड होती है। नंबर नेक्स्ट आता है हमारा तीसरा है बाई सिमेट्रिकल या मिक्स्ड। बाई सिमेट्रिकल या मिक्स्ड सिमेट्री किसमें पाई जाती है? ये हमारी पाई जाती है बैक्टीरियोफेज वायरस। बैक्टीरियोफेज वायरस की जो सिमेट्री होती है वो कैसी होती है? वो बाई सिमेट्रिकल या मिक्स होती है। इतनी चीज़ क्लियर हो गई होगी, आशा करते हैं इतनी चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो इसको नोट करते हुए चलेंगे। उसके बाद में हम बात करते हैं शेप, टाइप्स ऑफ वायरस।
ये लिख लिया होगा आशा करते हैं। एक और नोट करके पॉइंट लिख लेंगे आप लोग। नोट में कुछ वायरस, कुछ वायरस में प्रोटीन कोट के, के ऊपर लाइपो प्रोटीन की मेम्ब्रेन पाई जाती है। लाइपोप्रोटीन की मेम्ब्रेन पाई जाती है। लाइपोप्रोटीन का मतलब होता है जो लिपिड और प्रोटीन दोनों से मिलकर बना होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, लाइपोप्रोटीन। लाइपोप्रोटीन की क्या पाई जाती है, एक मेम्ब्रेन पाई जाती है। तो ऐसे वायरस को जिनके ऊपर यह पाई जाती है, तो ऐसे वायरस को, ऐसे वायरस को लाइपोवायरस कहते हैं। ऐसे वायरस को लाइपोवायरस कहते हैं। उसके बाद में क्लासिफिकेशन, तो क्लासिफिकेशन देखते हैं on the basis of nucleic acid. तो क्लासिफिकेशन में देखते हैं क्लासिफिकेशन दिया किसने था, तो क्लासिफिकेशन ऑफ वायरस, क्लासिफिकेशन जो था एफ ओ होल्मस ने दिया था। एफ ओ होल्मस के अनुसार, according to F O Holmes, इन्होंने क्या कहा, on the basis of, on the basis of host specificity, मतलब on the basis of host specific, host की स्पेसिफिकी के आधार पर वायरस को तीन भागों में बांटा गया। इन्होंने वायरस को कितने भागों में बांटा, इन्होंने वायरस को तीन भागों में बांटा। पहला आया तुम्हारा फाइटो, फाइटोफेजनी। दूसरा है तुम्हारा जूफेजनी। तीसरा है केवल फैजनी। तीसरा है केवल फैजनी। अब देखो फाइटोफेजनी, फाइटो शब्द लगा हुआ है यहाँ पे, तो फाइटो का मतलब हो गया प्लांट। तो ऐसे वायरस किसको करेंगे? इन इन्फेक्शन ऑफ प्लांट्स। ऐसे वायरस जो प्लांट को इन्फेक्शन करते हैं, ऐसे वायरस को फाइटोफेजनी नाम दिया जाता है। और किसने दिया था? ये एफ ओ होल्मस के अनुसार। उसके बाद में जूफेजनी, ये इन्फेक्शन करेंगे इन्फेक्शन ऑफ एनिमल्स। तीसरे नंबर पे आता है केवल फैजनी। तो फैजनी ये इन्फेक्शन ऑन बैक्टीरिया। तो ये चीज़ क्लियर हो गई है। क्लासिफिकेशन ऑफ वायरस मतलब पहला क्लासिफिकेशन था एफ ए होल्मस के अनुसार on the basis of host specific. तो होस्ट की स्पेसिफिक के आधार पर मतलब कौन सा वायरस जो किसको रोक करता है, प्लांट को करेगा या एनिमल्स को करेगा, तो उसका होस्ट की प्राथमिकता के आधार पर ही उसे क्या कहा गया, phytophageny, phytophagny infection of plant, zoophagny infection on animals, केवल फैजनी ओनली फैजनी जो है वो इन्फेक्शन ऑफ बैक्टीरिया। मतलब ऐसे वायरस जो प्लांट में इन्फेक्शन करते हैं उन्हें फाइटोफेजनी नाम दिया जाता है, और ऐसे वायरस जो एनिमल में रोग करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, जूफेजनी। और ऐसे वायरस जो बैक्टीरिया में डिजीज़ उत्पन्न करते हैं या बैक्टीरिया को किल करते हैं तो ऐसे वायरस को क्या कहते हैं, फैजनी नाम दिया जाता है। आशा करते हैं इतनी चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो उसके बाद में नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ वायरस। नोट्स बनाते हुए चलेंगे सभी लोग, क्योंकि हर एक जो लेक्चर है वो एक दूसरे से कोरिलेट होता हुआ है। टाइप्स ऑफ वायरस, तो पहला है डीएनए वायरस। और डीएनए भी कितने प्रकार के, दो प्रकार से होते हैं। एक होता है हमारा डबल स्ट्रैंड डीएनए और दूसरा है सिंगल स्ट्रैंड डीएनए। तो पहला है डबल स्ट्रैंडेड डीएनए और दूसरा है single stranded DNA. Double stranded DNA में पहला है हमारा ह्यूमन साइटोमेगालोवायरस, पहला है ह्यूमन साइटोमेगालोवायरस, दूसरा है सीमियन वायरस, दूसरा है हमारा सीमियन वायरस, तीसरा है हर्पीज वायरस, हर्पीज वायरस, चौथा है वैरियोला वायरस, नेक्स्ट है adeno virus, human cytomegalovirus, simian virus, herpes virus, variola virus, adeno virus और उसके बाद में पैपिलोमा वायरस और एक्सेप्शन में आ जाता है कॉलीफ्लावर, कॉलीफ्लावर मोज़ेक वायरस। तो हमारे कितने हो गए DNA, double strand DNA virus में ह्यूमन साइटोमेगालोवायरस है, सीमियन वायरस है, हर्पीज वायरस है, वेरियोला वायरस है, adeno virus, papilloma virus and cauliflower mosaic virus. उसके बाद में सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होकर डीएनए होगा। सबसे इम्पॉर्टेंट पार्वो वायरस और दूसरा है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाने वाला 174 वायरस। तो ये हैं हमारे single strand DNA virus, parvo virus और five into one seventy four virus. ये हमारा कौन सा है, सिंगल स्ट्रैंड डीएनए पाया जाता है इन वायरसेस में। आशा करते हैं इस चीज़ को समझ में आया होगा आप लोगों के, और समझ में आया तो जल्दी से इसको नोट कीजिए वीडियो पॉज करके। उसके बाद में आता है आरएनए वायरस।
आरएनए और सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। तो सबसे पहला वायरस है डबल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस में रियो वायरस। रियो वायरस पहला एग्जाम्पल है। दूसरा है राइस डॉर्फ वायरस, तीसरा है wound tumour virus, tumour virus. गर्मी इतनी है भयंकर कि पसीना बार बार आ रहा है, जिसकी वजह से पढ़ाने में थोड़ा दिक्कत हो रही है। सिंगल स्ट्रैंड में तुम्हारा है टीएमवी, पिक्रोना वायरस, पिक्रोना वायरस हो गया। ये तो तुम्हारे हो गए double strand virus, double strand RNA, reo, rice dwarf virus, wound tumour virus, TMV, picorna virus, और इसमें आ जाएगा तुम्हारा रेबडो वायरस, रेबडो वायरस। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाएगा आपका सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस में आपका आ जा हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस भी आ जाएगा और आर्थोपैरामिक्सो वायरस, हाँ हेपेटाइटिस बी भी आ जाएगा, हेपेटाइटिस वायरस, और आपका हो जाएगा आर्थोमिक्सो वायरस। ये हो गए आपके TMV, picorna, rhabdo virus, hepatitis virus और आर्थोपैरामिक्सो वायरस। उसके बाद में आ जाएगा आपका एक और रह गया है foot and mouth disease virus, foot and mouth disease virus. ये आपके हो गए सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस। मतलब ऐसे वायरस इसमें क्या हो जाएगा, आरएनए का केवल सिंगल स्ट्रैंड पाया जाता है, और ऐसे वायरस जिनमें आरएनए का कैसा पाया जाता है, डबल स्ट्रैंड पाया जाता है। ठीक उसी प्रकार डीएनए में भी DNA double strand DNA virus और सिंगल स्ट्रैंड डीएनए वायरस। तो सिंगल स्ट्रैंड डीएनए वायरस में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो है five into one seven four virus. बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है कि five into one seven four virus कैसा वायरस है, डबल स्ट्रैंड सिंगल स्ट्रैंड। तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिंगल स्ट्रैंड डीएनए वायरस। उसका जेनेटिक मटेरियल है सिंगल स्ट्रैंड डीएनए वायरस है। इतना क्लियर हो गया होगा। उसके बाद में उसके बाद में एक और चीज़ आता है जिसे बोलते हैं हम रियो वायरस, सॉरी रियो वायरस नहीं, रेट्रो वायरस। इतनी आशा करते हैं इतनी चीज़ें नोट हो गई होगी। रेट्रो वायरस, ये रेट्रो वायरस होते क्या हैं, सबसे खतरनाक और डेंजर जो वायरस होते हैं वो यही वायरस होते हैं, रेट्रो वायरस। रेट्रो वायरस देखो जनरली क्या होता है कि जनरली डीएनए से क्या बनता है, आरएनए बनता है, और इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं। डीएनए, डीएनए से जब आरएनए की प्रक्रिया होती है तो इसे क्या बोलते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। और आरएनए से जब प्रोटीन बनती है तो इसे क्या कहा जाता है, इससे कहा जाता है ट्रांसलेशन। इतनी चीज़ क्लियर है। तो किसी भी वायरस का अगर जेनेटिक मटेरियल डीएनए है और डीएनए से वो आरएनए बनाता है और आरएनए से वो क्या बनाएगा, प्रोटीन बनाएगा। अगर एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ, नोट करके कहीं पे भी लिख लो कि वायरस के जो इन्फेक्शन के गुण होते हैं वो उसके न्यूक्लिक एसिड में निहित होते हैं। अगर नहीं लिखा है तो नोट करके लिख लीजिए कि वायरस के जो इन्फेक्शन के गुण होते हैं वो उसके जेनेटिक मटेरियल में निहित होते हैं। अगर किसी वायरस से क्या कर दिया जाए, जेनेटिक मटेरियल को रिमूव कर दिया जाए और केवल और केवल प्रोटीन को उसमें रखा जाए तो वो वायरस क्या हो जाएगा, इन्फेक्शन नहीं करेगा, क्योंकि उसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वही इन्फेक्शियस एजेंट होता है। अब होता क्या है, कुछ वायरस में जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, आरएनए होता है, जेनेटिक मटेरियल आरएनए होता है, लेकिन आरएनए से वो क्या बना लेते हैं, डीएनए बना लेते हैं। आरएनए से जब डीएनए बनता है तो इस प्रक्रिया को क्या बोला जाता है, इस प्रक्रिया को रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है। इस प्रक्रिया को रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है। और ऐसे वायरस जिनका जेनेटिक मटेरियल आरएनए होता है और वो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन प्रक्रिया के द्वारा क्या बना लेते हैं, डीएनए बना लेते हैं, ऐसे वायरस को क्या कहा जाता है, रेट्रोवायरस कहा जाता है। और सबसे खतरनाक, सबसे डेंजरस जो वायरस होते हैं ये यही वायरस होते हैं। कौन से? रियो वायरस। तो इतना आशा करते हैं इतनी चीज़ नोट कर ली होगी। तो इसमें कौन सा तुम्हारा वायरस आ जाता है, इसका एग्जाम्पल लिखना चाहो तो लिख सकते हो। रेट्रो वायरस को जो एग्जाम्पल है वो है H I V, human immunodeficiency virus है, और दूसरा है हेपेटाइटिस बी। ये दोनों वायरस जो हैं ये कैसे हैं, रेट्रोवायरस हैं। तो इनका एग्जाम्पल अगर क्वेश्चन आ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा रेट्रोवायरस है, चार ऑप्शन दिए होंगे, तो रेट्रोवायरस का एग्जाम्पल हेपेटाइटिस बी और एच I we. Clear हो गया। और एच I V virus का एक और नाम कहा जाता है, एच I we को एक और नाम से जाना जाता है जिसे कहा जाता है death warrant of human. Death warrant of human कहने का मतलब अगर किसी व्यक्ति को एचआईवी हो गया तो समझ लो कि उसका डेथ वारंट जारी हो गया है। डेथ वारंट का इसकी जो दवाई आज तक नहीं बन पाई है, जिसके कारण एक बार अगर एचआईवी हो गया तो दोबारा वो ठीक नहीं हो सकता, इसी कारण इसका नाम दिया गया है death warrant of human. Clear? आशा करते हैं आज की वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। तो वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को तथा बेल आइकन को दबाइए ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके सबसे पहले। और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। और ऑफलाइन बैच अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं, कानपुर नगर में अभी क्लासेस गुरुदेव नगर, गुरुदेव चौराहा के पास में इस ब्रांच है जहाँ पे ऑफलाइन क्लासेस 5 जून से आप लोगों को मिलेंगी। तो अगर आप में से कोई ज्वाइन करना चाहता है तो इस नंबर पे व्हाट्सएप या मैसेज कर सकता है। अब ऑफलाइन बैच के लिए, ऑफलाइन बैच में बेनिफिट्स क्या रहेंगे? ऑनलाइन में तो जैसे मैंने आप लोगों को नोट कराता ही कराता हूं, लेकिन ऑफलाइन में आपको हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे तथा वीकली टेस्ट भी मिलेगा आप लोगों का। और वीकली टेस्ट के बाद में उसका डिस्कशन भी होगा हमारी फैकल्टीज़ के द्वारा, जिसमें हम और आपके दो सर और सम्मिलित हैं इस चीज़ में, उनकी भी क्लास यूट्यूब पे जल्द ही शुरू हो जाएगी। तो अगर किसी को ऑफलाइन बैच ज्वाइन करना है तो बहुत ही कम फीस ले रहे हैं उस चीज़ की। इतनी फ़ीस है कि आप लोग अफोर्ड कर सकते हो, क्योंकि मैं भी एक स्टूडेंट रहा हूँ तो मैं समझ सकता हूँ स्टूडेंट का दर्द, जिसकी वजह से आप लोगों के लिए ये ऑफलाइन बैच शुरू कर रहा हूँ। पाँच जून से है, गुरुदेव नगर, गुरुदेव चौराहा नियर ग्रैंड होटल के पास में। अगर किसी को दिक्कत होती है तो इस नंबर पर कॉल करें। और कोचिंग का नाम है अभी क्लासेस, जहाँ पे अन्य सभी चीज़ों की क्लासेस चलती है, जैसे Uttar Pradesh police, UP triple S C इत्यादि बहुत सारे प्रकार की कोचिंग वगैरह चलती हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो हमारा प्लांट किंगडम का होगा वो मॉर्निंग में शूट होगा। तब तक के लिए जय हिंद।